Welcome to my channel जा हम बनाएंगे कुछ healthy, कुछ tasty Drumstick wet soup बनाने के लिए हमें चाहिए Drumstick, Locky, Gajar, Beetroot और लहसुन Drumstick या सेजन की फली फुल अफ मिनरल्स और फाइबर्स होती है इसमें protein, potassium, calcium, beta-carotene और antioxidants होते है Drumstick खाने के बहुत सारे benefits है Locky खाने के भी बहुत सारे health benefits है Drumstick wet soup बनाने के लिए हमने ये आधी जो Locky है वो धूल के काट लिए है तीन Drumstick ऐसे हमने काट लिए है गाजर, दो वो हमने ऐसे छील के काट लिए है और एक बीट रूट छील के काट लिया है मसालों में हमेचे ये नमक, हल्दी, भुना हुआ जीरे का पाउडर और ब्लैक पेपर पाउडर सूप बनाने के लिए हम ये सब कटीवी सबजी कूकर में बॉइल होने के लिए रख देंगे गार्लिक भी इसमें डाल देंगे, काटने की जरूरत नहीं है और ये भी जो सबजी है वो बहुत बारी काटने की जरूरत नहीं है क्योंकि वह हम बात में ब्लैंड करने माले हैं हल्दी डाल देंगे आदा चब मच्छे करीबन और स्वात के नुसार आदा चब मच्छी हमने नमक डाल रहे अब इसमें हम करीबन चार ग्लास पानी डाल देंगे हमें ये प्री बुर्शावस तक बॉल करना है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंदाई हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करना है सब्सक्राइब का बटन जरू दबाएं देखिए ये हमारी वेजेटेबल सुबल गई है अब हम ये रम स्टिक को ऐसे अलग बिश में निकाल लेंगे जब ये रम स्टिक थोड़ी थंडी हो जाए उसके बाद में हम ऐसे चम्मत से इसका पल्प निकाल लेंगे अब ये जो पल्प निकालाए है वह हम इस पुलकर में वापक दाल देंगे और ये सबजी को सूप को हम ब्लैंड कर देंगे देखिए इसे हमने ब्लैंड कर दिया अच्छे से अब हम इसे चान लेंगे इस तरह से चान लेंगे थिए पल्प भी अच्छे से कि वो शूप में कला जाए इस तरह से चान है अब इसमें हम इसे निकाले गी नहीं है अच्छे से खामेंगे देखिए हमारा सूप बनके रेडी हो गया है इसे हमने चान लिया है अब इसमें हम रिवन हाफ टी स्पून काली मिट्स पाउडर और हाफ टी स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर इसमें मिला लेंगे इसे स्वात बहुत बढ़ जाता है अब इसे सर्पर सेखिए आजकल कोरोना से बहुत लोग सफर कर रहे हैं इसका एक मेजर सिम्टम है वीकनस मेडिकेशन के साथ साथ रिकवरी के लिए आप इस सूप का इस्तमाल करिए ये सूप आपकी इम्मुनिटी बूस्ट करेगा और आपकी बॉड़ी की स्ट्रेंग्ट बढ़ाएगा इत हल्दी, बी हल्दी